ऐसे तो इससे पहले हमने कई वीडियो में बात की है कि dryfruits को भिगोकर खाने के क्या फ़ायदे हैं और इसके क्या नुकसान हो सकते हैं, किन किन dryfruits को भिगोकर खाना चाहिए, इसके क्या क्या स्वास्थ्य लाभ है। पर आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गर्मियों में किन प्रकार के dryfruits को मिला भिगोकर खाना चाहिए और किसे नहीं, क्योंकि अगर एक्सपर्ट की माने या फिर नॉर्मल भी माने तो dryfruits गर्माहट देते हैं, यानी कि गर्म तासीर के होते हैं। तो इस कंडीशन में गर्मियों में dryfruits खाने से मना किया जाता है या फिर कम खाने के को बोला जाता है। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गर्मियों के मौसम में किस प्रकार के dryfruits को भिगोकर खाना चाहिए और किन्हें नहीं खाना चाहिए। dryfruits स्किन, हार्ट और ब्रेन के लिए बेहद फ़ायदेमंद होते हैं, पर गर्मी के मौसम में इन्हें कम खाने की सलाह दी जाती है। सूखे मेवों की तासीर चूँकि गर्म होती है, लोग अक्सर गर्मी में बादाम और अखरोट जैसे कई dryfruits को भिगोकर खाना पसंद करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कई ऐसे dryfruits भी हैं जिन्हें भिगोकर नहीं खाना चाहिए। कई एक्सपर्ट का मानना है कि खजूर, किशमिश और मुनक्का को भिगोकर नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इन्हें भिगोने से इनके गुण पानी में घुल जाते हैं और dryfruits में कोई गुण नहीं बचता। पर मैं यहाँ बता दूं कि इससे पहले हमने कई वीडियो बनाए हैं जिसमें किशमिश के भिगोकर खाने के फ़ायदे, मुनक्का के भिगोकर खाने के फ़ायदे के बारे में बात की है। तो ऐसा अच्छा है कि पानी में घुल जाते हैं, इसलिए हमने जितनी बार भी बातें की इस बारे में, हर बार हमने कहा है कि जब भी आप dryfruits को भिगोकर खाते हैं तो साथ ही साथ पानी को छान लें और पानी को भी साथ पिए, क्योंकि जो भी गुण इसके पानी में मिल जाते हैं वो गुण आपको पानी पीने से स्वास्थ्य में मिल जाते हैं फ़ायदा, यानी कि कोई भी गुण बर्बाद नहीं जाता, बल्कि आप dryfruits के पानी को पी के उसका फ़ायदा ले सकते हैं। किन dryfruits को भिगोकर खाना चाहिए? अगर डाइट एक्सपर्ट की बात माने तो बादाम और अखरोट को भिगोकर खाया जा सकता है। गर्मियों में भिगोने से इनकी हीट पानी में घुल जाती है, जिससे यह शरीर के लिए फ़ायदेमंद साबित होते हैं और पचने में भी आसान होते हैं। बादाम और अखरोट ब्रेन, हार्ट, स्किन, बाल के लिए फ़ायदेमंद होते हैं, साथ ही इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करते हैं। वैसे अगर अखरोट की बात करें तो अखरोट को भिगोकर खाने के और भी ज़बरदस्त फ़ायदे हैं। ये ना ही सिर्फ ब्रेन, हार्ट इस तरह के फ़ायदे देते हैं, बल्कि ये आपकी हड्डियों को भी मजबूत करता है। खास करके महिलाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यानी कि अगर आपको arthritis की प्रॉब्लम हो, गठिया की प्रॉब्लम हो, हड्डी से जुड़ी कोई प्रॉब्लम हो, या फिर खास करके महिलाएं जिनकी एड़ियों में दर्द रहता है या फिर खड़े खड़े घुटनों में दर्द हो जाता है, तो अगर आप अखरोट का सेवन करते हैं सुबह खाली पेट ऐसे ही, या फिर आप भिगोकर अखरोट का सेवन करते हैं तब भी ये आपको दर्द में राहत देता है, पेन किलर का काम करता है, साइटिका जैसी बीमारी में भी फ़ायदा देता है, साथ ही साथ पी सी ओ डी में भी फ़ायदा देता है। अब अगर बात की जाए कि इन dryfruits को भिगोकर नहीं खाना चाहिए, तो ऐसे में डाइटिशियन का मानना है कि किशमिश और मुनक्का को भिगोकर नहीं खाना चाहिए। इनमें विटामिन की भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अगर किशमिश और मुनक्का पानी में भिगोकर खाया तो इनके पानी में ही गुण घुल जाते हैं और इन्हें खाने से सेहत को कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। और जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि हम जब भी dryfruits को भिगोकर खाते हैं तो उनके पानी का भी हमें सेवन करना चाहिए।
हाँ, हमें बादाम के पानी का सेवन करने से बचना चाहिए क्योंकि बादाम में जो टैनिन नामक पदार्थ होता है, जब पानी में इसे रात भर भिगो कर रखते हैं तो टैनिन पानी में घुल जाता है, जिससे वो नुकसान नहीं देता। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि बादाम सिर्फ छिलका उड़ा के खा लें, उसकी पानी पीने की कोई ज़रूरत नहीं है। सीताफल के बीज, खरबूज के बीज और अलसी के बीज, इन बीजों में zinc, iron, calcium, potassium, selenium आदि गुण पाए जाते हैं जो शरीर को जरूरी पोषक तत्व देते हैं। अलसी के बीज ओमेगा थ्री फैट्स और फाइबर से भरपूर होते हैं या ब्रेन और गट health के लिए लाभदायक होते हैं। इन्हें भिगोने से बेहतर है कि आप इन्हें सुखाकर भून लें। भुनने से इनका टेस्ट भी बढ़ेगा और फ्लेवर भी, साथ ही इन्हें लंबे समय तक इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही साथ इसमें आप तरबूज के बीज भी जोड़ सकते हैं, ये भी आपको सेम फ़ायदा देता है। आपके अगर हार्मोन से कोई प्रॉब्लम हो, चाहे जेंट्स हो या लेडीज़, या फिर आपको सेक्सुअल कोई प्रॉब्लम हो तो भी इसमें आपको बेनिफिट देता है। पर यहाँ ये याद रखें कि कोई भी प्रकार के बीजे को अगर आप ज़्यादा मात्रा में खाते हैं तो ये आपको गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम कर सकती है, साथ ही साथ कुछ और प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकती है। जब भी आप इस प्रकार के बीजों का सेवन करते हैं तो कोशिश करके बिल्कुल पूरे की पूरी चबा चबा कर खाएं ताकि ये आसानी से पच सके। अब बात करें अगर खजूर की, तो खजूर को भिगोने से इनमें पाए जाने वाले गुण पानी में घुल जाते हैं, इसलिए इन्हें गर्मी के मौसम में पानी में भिगोकर नहीं खाना चाहिए, पर आप खा सकते हैं। साथ ही साथ इसके पानी को छान कर पी लें, चाहे गर्मी हो या ठंडा। खजूर Calcium, आयरन, मैग्नीशियम और विटामिन से भरपूर होते हैं, साथ ही इनमें फाइबर की मात्रा अच्छी होती है। खजूर सुबह खाली पेट खाने चाहिए या फिर रात को सोते समय एक गिलास दूध के साथ खाने चाहिए, या फिर आप गिलास में इसमें दो तीन खजूर डालकर उबाल भी सकते हैं और फिर इसका सेवन कर सकते हैं। डायबिटिक मरीजों को इनका सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि खजूर मीठा होता है, पर वहीं अगर खजूर महिलाओं के लिए बेहद ही लाभदायक है। इनके सेवन से शरीर में हीमोग्लोबिन लेवल बढ़ता है। अब अगर बात की जाए सबसे मेन सवाल की, तो वो है कि एक दिन में कितने dryfruits खाने चाहिए, क्योंकि dryfruits काफ़ी, कोई कोई dryfruits ऐसे होते हैं जो हमारे वजन को बढ़ाते हैं, कोई dryfruits ऐसे होते हैं जो हमें नहीं खाने चाहिए, कोई dryfruits ऐसे होते हैं जो हमें खाना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है पर एक लिमिट मात्रा में। जैसे कि इससे पहले भी मैंने वीडियो में कई बार बताया है कि जब भी हम किसी dryfruits को भिगो कर खाते हैं तो चार पाँच से ज़्यादा हमें नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इसे ज़्यादा खाने से बॉडी में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। एक दिन में मिक्स dryfruits एक मुट्ठी खाए जा सकते हैं, इससे ज़्यादा मात्रा में ना खाएं। सूखे मेवे गर्म तासीर के होते हैं, इसलिए इन्हें गर्मियों में ज़रूरत से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। साथ ही साथ इस मौसम में फल, सलाद, छाछ आदि का सेवन ज़्यादा करें, इस शरीर को ठंडा रखते हैं। वैसे इससे पहले भी हमने कई वीडियो में बातें की है कि किस प्रकार के dryfruits को खाने चाहिए और किस तरीके से खाना चाहिए। आप चाहे तो वीडियो भी देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं बिल्कुल। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे हम नई वीडियो के साथ नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए शुभकामनाएं, खुश रहे, स्वस्थ रहे।